हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा सीरम लेड टेस्ट क्या होता है, ये टेस्ट कब करवाया जाता है, सीरम लेड टेस्ट की नॉर्मल रेंज क्या होती है, ये टेस्ट कैसे होता है, सीरम लेड टेस्ट का प्राइस क्या होता है, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। Number one, serum lead test क्या होता है। सीरम लेड ब्लड टेस्ट खून में लेड या सीसे की मात्रा जानने के लिए किया जाता है। सीसा एक विषाक्त धातु है, यदि इसे निगल लिया जाए या इंजेक्शन द्वारा शरीर में डाला जाए तो ये शरीर के अंगों, विशेषकर मस्तिष्क को क्षति पहुंचा सकता है। ये विभिन्न उत्पादों में मौजूद होता है, जैसे पेंट, बैटरी और pesticides व cosmetic products आदि। कुछ पारंपरिक उपचारों में भी सीसा के संपर्क में आ सकते हैं। बच्चों में अधिकतर सीसे की विषाक्तता के होने का अधिक संदेह होता है, क्योंकि अक्सर वे मुंह में उंगलियों व अन्य चीज़ें डाल लेते हैं जिन पर सीसा लगा होता है। बड़ों की तुलना में बच्चे जल्दी सीसे से प्रभावित होते हैं, क्योंकि इसका कम लेवल भी उनकी वृद्धि और विकास को अवरुद्ध कर सकता है। Number two, serum lead blood test कब करवाया जाता है। यदि आपको आपके वातावरण से सीसे के संपर्क में आने का खतरा है तो डॉक्टर आपको इस टेस्ट को करवाने के लिए कह सकते हैं। सीसा के बढ़े हुए लेवल के चल रहे इलाज पर नज़र रखने के लिए भी ये टेस्ट किया जा सकता है। सामान्य निर्देशों के अनुसार डॉक्टर इस टेस्ट की सलाह निम्न लोगों को दे सकते हैं, जैसे ऐसे लोग जिनके घर साफ सुथरे क्षेत्र में नहीं होते, जैसे झुग्गी या बस्तियां। जो लोग सीसे के कारखाने में काम करते हैं जहां सीसे से संपर्क अधिक होता है। ऐसे क्षेत्रों में रहने वाले लोग जहां सीसे का अधिक प्रयोग होता है। ऐसे कर्मचारियों के परिवारीजन जो सीसे से संपर्क होने वाली इंडस्ट्री में काम करते हैं। Number three, serum lead blood test की नॉर्मल रेंज क्या होती है। सीरम लेड ब्लड टेस्ट की नॉर्मल रेंज ज़ीरो से टेन माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। हर लैब की रेफरेंस रेंज अलग अलग हो सकती है, इसलिए रिपोर्ट का रिजल्ट जानने के लिए डॉक्टर से संपर्क करें। Number four, serum lead blood test कैसे होता है। इस टेस्ट के लिए नॉर्मली ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के वेन से लिया जाता है। इस टेस्ट को करवाने के लिए किसी खास प्रिपरेशन की आवश्यकता नहीं होती है। ये टेस्ट आप अपनी सुविधा के अनुसार कभी भी करवा सकते हैं। Number five, serum lead blood test का प्राइस क्या होता है। सीरम लेड ब्लड टेस्ट का प्राइस ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ से एटीन हंड्रेड रुपीज़ के बीच में हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया सीरम लेड टेस्ट क्या होता है, ये टेस्ट कब करवाया जाता है, इसकी नॉर्मल रेंज क्या है, ये टेस्ट कैसे होता है, सीरम लेड टेस्ट का प्राइस क्या है। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.